श्री कृष्ण चरितमानस एपिसोड 21 प्रसंग narsi ka bhat. भक्त की लाज रखने के लिए भगवान क्या-क्या करते हैं, आज हम अपने श्रोताओं के लिए इसे सुनाते हैं। तो मंगल मूर्ति कृष्ण मुरारी, सकल त्रास के ही मेटन हारी। अंशुमाल तनया जहाँ बहती रहे अविराम, भारतीय दर्शन सहित उदित हुए ब्रज धाम जगत पथ कृष्ण चंद्र पद जय शरणम। शंकर हरिओम जय जय घनश्याम। भगवान श्री कृष्ण कल्याण के करने वाले हैं और सभी दुखों को नष्ट करने वाले हैं। जहाँ अंशुमाल तनया अर्थात यमुना, जहाँ पर यमुना नदी लगातार बहती रहती है, ऐसे ब्रजमंडल में भारतीय दर्शन के साथ, यानी कि इंडियन फिलॉसफी जो भारतीय संस्कृति का मूल तत्व है, उसके साथ ऐसे ब्रजधाम में भगवान श्री कृष्ण का उदय हुआ। तो पावन वसुंधरा अवतरे प्रभु रूप मानव धार के, दीपार्थ को संजीवनी गीता के वचन उचार के, आगम निगम में जो नहीं वो वचन कहे उद्धार के, नियामक बने प्रभु धर्म के और प्रणेता संसार के। संसार में भारत भूमि को पवित्र माना गया है, क्योंकि यहाँ गंगा और यमुना जैसी पवित्र नदियाँ बहती हैं। भारतीय संस्कृति भी महान है और इस विषय में भारत धर्मगुरु यानी विश्वगुरु भी रहा है। ऐसी पवित्र भूमि पर भगवान श्री कृष्ण ने मनुष्य रूप में अवतार लिया और जो अर्जुन कर्मपथ से हट गया था उसे संजीवनी की तरह बूटी पिला करके, यानी गीता के वचन दे करके उसे पुनर्जीवित किया। वेद शास्त्र में जो नहीं है वो कल्याणकारी वचन कहे। नियामक बने प्रभु धर्म के, धर्म के रचयिता बने और पूरे संसार के प्रणेता बने।
गीता में निचोड़ उसका मूल तत्व ये है, प्रकृति आति भूतानी निग्रह किम कर्षति पार्थो नहीं हर्षतो आवागमनम विश्व जालोत्र श्रेणेन भुंगो मात्र। अरे हे अर्जुन, तू यहां हट क्या करेगा? ये प्रकृति जो चाहेगी वो करा लेगी और वो करना ही होगा, क्योंकि मनुष्य का आवागमन इस पृथ्वी पर होता है और पृथ्वी पर आकर के मनुष्य इस प्रकार से प्रकृति के चंगुल में फंस जाता है जैसे मकड़ी जाल में फंस जाती है। अर्थात जो प्रकृति चाहेगी वो करा ही लेगी, और यदि प्रकृति युद्ध कराना चाहेगी तो तुझे करना ही होगा। भगवान श्री कृष्ण पिछली लीलाओं में हम यहाँ तक बता चुके थे कि उन्होंने कंस का वध किया और कंस का वध करने के उपरांत राजा उग्रसेन को ज्यों का त्यों, यानी जो पहले राजा थे वही राजा बना दिए, स्वयं राजपद नहीं लिया। ये भी उनका महान त्याग है। राजपद जो हकदार था उसी को सिंहराज सिंहासन पर बिठा दिया। उसके उपरांत श्री कृष्ण ने गुरु संदीपन से शिक्षा ग्रहण की और उसी समय कुछ समय बाद एक भक्त का कल्याण किया। वो भक्त भगवान श्री कृष्ण का परम भक्त बन गया था और जो भक्त भगवान को सच्चे हृदय से और समर्पित भाव से भजता है और तन मन धन सभी कुछ अर्पण और समर्पण प्रभु को कर देता है, उसकी रक्षा हेतु भगवान तत्पर रहते हैं, उसका सम्मान बचाते हैं, उसकी लाज बचाते हैं, उसकी रक्षा करते हैं, चाहे उन्हें कुछ भी करना पड़े। तो यहाँ एक भक्त के लिए भगवान श्री कृष्ण कभी नौकर बन जाते हैं, कभी गाड़ीवान बन जाते हैं, कभी सावरिया वेश में मुनीम बन जाते हैं और उसका कल्याण करते हैं। जिस व्यक्ति की हम ये कथा सुना रहे हैं उसका नाम धनपत था।
जो बाद में प्रभु कृपा से नरों में श्रेष्ठ अर्थात नरसी बना। यदि ये वीडियो आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब करें और दोस्तों से भी शेयर करें। ओमकार रूपम ब्रह्म रूपम च तेजोमयम सनातनम नमः परमात्मने चापी तत् यह चराचरे। परम तेज पुंज युक्त महान तत्व परमात्मा जो ओमकार रूप में संपूर्ण सृष्टि में व्याप्त है, हम उस परमात्मा की सर्वप्रथम वंदना करते हैं। दिव्य प्रकृति सम न कोई भव्या, मात भूमि तन सर्व पृथिव्या, मात पृथिव्या बीजारोपण करती देती सब कुछ अर्पण, दे जो जीवन माँ कहलाती, भूमि माँ सुश्रेणी में ही आती, तब मनिज एक एक भ्रम लावा, पृथ्वी पर अधिकार जतावा। रचती और मिटाती रहती, नहीं त्रास ये उनका सहती, पूर्ण जन्म लक्ष्य चौरासी, भ्रमित रहे मानव तन राशि, ईश कृपा मानव तन पावा, नहीं हर भजन न परहित लावा, मानव जीवन वृथा गंवाई, मानहु प्रभु कृपा ठुकराई। दिव्य प्रकृति के समान यहाँ कोई भव्य वस्तु नहीं है। और पृथ्वी माता सभी को जन्म देती है। पृथ्वी पर जब बीज रोपा जाता है तो पृथ्वी पुत्र रूप में उसको जन्म देती है। पृथ्वी पर सभी चराचर प्राणी जन्म लेते हैं। इस प्रकार पृथ्वी सभी की माता है और जो जीवन देती है माता कहलाती है। पृथ्वी माता प्रथम माता के रूप में आती है, द्वितीय माता जन्मदात्री होती है। तब भी मनुष्य एक भ्रम लाता है और पृथ्वी पर अपना अधिकार जताता है कि ये मेरी है, ये मेरी है, ये मेरी है। जबकि पृथ्वी मनुष्य मात्र नहीं, प्राणी मात्र की है और रचती मिटाती रहती है, वो उसका दुख भी नहीं सहती। और मनुष्य योनि तो चराचर प्राणियों में चौरासी लाख जन्म के बाद मिलती है, क्योंकि इसे श्रेष्ठ माना गया है। श्रेष्ठ क्यों माना गया है? क्योंकि मानव बुद्धिमान होता है और बुद्धि के दम पर सभी जीवों पर वो अपना वर्चस्व बनाए है।
कुछ जीवों से काम लेता है, जैसे बैलगाड़ी, ऊँट गाड़ी इत्यादि, घोड़े इत्यादि, हाथी इत्यादि, वह सवारी का काम लेता है। कुछ से अन्य कार्य लेता है, शहद लेता है, कुछ से दूध लेता है, कुछ को आहार बनाता है। इस प्रकार सभी प्राणियों पर मानव का वर्चस्व है। ईश कृपा मानव तन पावा, नहीं परहित नहीं भजन न लावा। और उस प्रभु की कृपा से मानव को चौरासी लाख योनि के बाद ईश्वर मनुष्य का जन्म देता है। परंतु इसके बावजूद भी मनुष्य, कुछ मनुष्य, सभी नहीं, कुछ मनुष्य न तो भगवान का भजन करते हैं, न परहित करते हैं। तो ऐसा प्रतीत होता है कि मानव जीवन वृथा गंवाई, मानव प्रभु कृपा ठुकराई। मानव की भगवान ने जो उस पर कृपा की, यानी चौरासी लाख अन्य प्राणियों में से सर्वश्रेष्ठ प्राणी का जन्म दिया, तो उसने अपने जीवन को व्यर्थ गंवा करके प्रभु की कृपा को ठुकरा दिया। और प्रभु कृपा बिन हो नहीं जीव जगत उद्धार, सच्चे अच्छे का सुयस गाए ये संसार। जगत पति कृष्ण चंद्र पद जय शरणम, शंकर हरिओम जय जय सिया राम, जय जय घनश्याम। यानी कि प्रभु की कृपा के बिना, कहावत तो यहाँ तक है कि पत्ता नहीं हिलता, लेकिन हम इतना ही कहेंगे कि ईश्वर की कृपा के बिना कुछ जीव जगत यानी इस, इस संसार में जो मृत्यु लोक में प्राणी हैं उनका उद्धार नहीं होता। अर्थात मन चाही नहीं होता है, हरि चाही तत्काल, जाना चाहा स्वर्ग को भेज दिया पाताल। यानी कि मन में हमारे में जो है वो नहीं होगी, ईश्वर जो चाहता है वो तुरंत होगी। कुछ लोग ईश्वर मानते हैं, कुछ प्रकृति मानते हैं, कुछ ब्रह्म कहते हैं, कुछ भगवान कहते हैं, सब एक ही चीज है, शक्ति। Might is worship, power is worship, शक्ति की पूजा है। शक्ति जो भी है और जो शक्ति को मानता है वो आस्तिक है, और शक्ति की ही सदैव से पूजा होती आई है और होती रहेगी। तो पाहन सम, हाँ, प्रभु की कृपा के बिना संसार में कल्याण नहीं होता, परंतु अच्छे और सच्चे का संसार यश गाता है। आज संसार में जो महापुरुष हुए हैं वो सच्चे और अच्छे हुए हैं, इसीलिए वो उनका यश गाया जा रहा है।
और महापुरुष से तात्पर्य हमारा राम, कृष्ण, बुद्ध, महावीर, गांधी और विश्व में बहुत सारे हुए, अब्राहिम लिंकन है, कैनेडी हैं, बहुत सारे लोग हुए, टॉलस्टॉय हैं, ईसा मसीह है, ये सब महापुरुष की श्रेणी में लिए गए हैं। और ये सब अच्छे और सच्चे थे, कल्याणकारी थे, जनता को सुख देने वाले थे, प्रजा को सुख देने वाले थे, जन जन कल्याणकारी थे, परोपकारी थे और ईश्वर के प्रति भी श्रद्धावान थे। तो पाहन समाहित रह अनल, पत्थर में जिस प्रकार से आग छिपी होती है, पाहन समाहित रह अनल अर सुगंध पुष्प हिला वहीं। पत्थर में आग छुपी रहती है परंतु दिखाई नहीं देती। उसी प्रकार पुष्प में सुगंधी छुपी रहती है, अनुभव कर सकते हैं आप, दिखाई नहीं देती। तस रवि ऊर्जा शशि प्रभा अंतस में चेतन आवही। इसी प्रकार सूर्य में ऊर्जा होती है, चंद्रमा में चमक होती है और अंतस में जो हमारे अंतस में चेतना होती है, हमारे शरीर में चेतना होती है। जस तन में वासा आत्मा का प्रभु तत्व आत्म पावही, भटकत फिरे नर प्रभु ढूंढत जो निज हृदय में समावही। जिस प्रकार से शरीर में आत्मा का वासा है, उसी प्रकार आत्मा में प्रभु का वासा है। परंतु मनुष्य भटकता फिरता है, ढूंढता फिरता है ईश्वर को जो हमारे हृदय में है। ऋग्वेद में श्लोक आया है, ओम पूर्णमद है पूर्णमदम पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। यानी पूर्ण से पूर्ण निकलता है और पूर्ण ही शेष आता है। ब्रह्म पूर्ण है और परमात्मा है और हम सभी आत्माएं उसका अंश हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि ईश्वर एक ऐसी शक्ति है जिसे ब्रह्म भी कहा गया है, जिसे प्रकृति भी कहा गया है, कहीं शिव कहा गया है। जैसा जिसकी भावना है उस प्रकार से आप मान सकते हैं। लेकिन ईश्वर को मानने वाला व्यक्ति, हम ज़्यादा लंबी चौड़ी बात न कहें, सिर्फ एक बात कहेंगे कि धर्म ग्रंथ वेद शास्त्र में, धर्म ग्रंथ वेद शास्त्र में मिली बात बस दो, और सुख बांटे सुख मिलत है, दुख बांटे दुख होए। निर्दोष मन पर हित रहे, प्रभु निष्ठ को मन में धरे। आलोक हो अंतस में तब अर्पण स्वयं उनको करें। परमात्मा आत्म न भेद हो, तह भक्त को ही प्रभु बरे। उस भक्त के वो सर्व कार्य नौकर के सम प्रभु ही करें। अर्थात जिसका मन निर्दोष होता है, निर्विकार होता है, कोई विकार इन दोष नहीं होता, और प्रभु में उसकी निष्ठा, श्रद्धा और भावना होती है, उसकी आत्मा में भगवान समाये रहते हैं, तभी उसके हृदय में आलोक यानी प्रकाश होता है और वो प्रभु को समर्पित कर देता है। परमात्मा आत्मा न भेद हो, तब फिर आत्मा और परमात्मा में भेद नहीं रह जाता। ऐसा व्यक्ति निर्दोष भाव वाला, शुद्ध आत्मा वाला परमात्मा में विलय माना जाता है और उस भक्त से प्रभु महा महा महान प्रसन्न होते, उसके इतने प्रसन्न होते हैं कि भगवान उसके कार्य भी स्वयं करते हैं। तो परम भक्त की भक्ति पाकर प्रमुदित हो प्रभु बन गए चाकर। तन मन धन सब प्रभु को अर्पण, हृदय परिवर्तन और समर्पण। यहाँ हम एक ऐसे ही भक्त की कथा सुनाने जा रहे हैं जिस पर प्रसन्न होकर के भगवान श्री कृष्ण उसके नौकर बन गए। परंतु उस धनपत नाम के व्यक्ति ने भी प्रभु को अपना तन मन धन सब कुछ अर्पण कर दिया था और समर्पण भाव से रात दिन पूजा करता रहता था। जनरंजन अतिशय मन भावन, कृष्ण भक्त की कथा ये पावन। मनुष्यों के मनोरंजन के लिए और आनंद के लिए ये मन को अच्छी लगने वाली भगवान कृष्ण की एक पवित्र कथा है। महती कृपा श्याम की बरसी, धनपत से बन गया वो नरसी। जो भक्त जिसका नाम धनपत था वो नरों में श्रेष्ठ होकर के नरसी कहलाया। तो दक्षिण दिश गुजरात है पावन, जूनागढ़ नगरी मन भावन। अब हम प्रभु भगवान श्री कृष्ण द्वारका चले गए थे, कुछ समय के लिए द्वारका बस गए थे। तो द्वारका के समीप ही एक जूनागढ़ नाम की नगरी है जो गुजरात प्रांत में है।
तेरे मंगूमल साहुकारा, अति धनिक महती व्यापारा। वहाँ पर जूनागढ़ में एक मंगूमल सेठ रहा करते थे। वो महान कृष्ण भक्त थे और महान धनी और व्यापारी थे बड़े। भक्ति श्याम चरण कर जोरी, रिद्धि सिद्धि से कृपा बहोरी। और उन्होंने भगवान श्री कृष्ण की भक्ति करके बहुत धन कमा लिया था। उनके पास बहुत सी रिद्धि यानी धन, सिद्धि यानी सफलता भगवान कृष्ण की कृपा से थी। सप्तोदित सुत मंगलाचारा, ज्येष्ठ सुत ही धनपत अति प्यारा। तो जूनागढ़ में जो मंगूमल नाम के सेठ रहते थे, उनके सात पुत्र हुए, जिसमें सबसे बड़ा धनपत नाम का उनका पुत्र था। परंतु धनपत कैसा था उसका वर्णन हम आप करते हैं कि सुकृत भाव पर हित सुख तह के मन न विराज, अति कृपण लोलुप परम करे न धर्म ही काज, जगत पति कृष्ण चंद्र पद जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय घनश्याम। उसकी ये कथा है कि वो कंजूस बहुत था और भगवान का भक्त भी नहीं था। इस बात से सेठ मंगूमल नाराज भी रहते थे और उसे समझाते भी थे, परंतु मानता नहीं था। सेठ मंगूमल ने सोचा कि इसका विवाह कर दें, शायद कुछ सुधर जाए। वो लालची था धनपत, कंजूस था और भगवान का भजन भी नहीं करता था। परंतु विवाह होने के बाद उसमें सुधार तो नहीं आया, परंतु उसकी पत्नी ने एक जिज्ञासा उसे पत्नी को हुई, कहने लगी अपने पति से, धनपत से, कि महाराज, पति महाराज, उज्जैन में महाकाल के मंदिर का दर्शन करेंगे और शिप्रा, पवित्र नदी शिप्रा में स्नान भी कराएंगे। ये पर्व आ रहा है, जैसे कुंभ के मेले का पर्व आता है, एक बड़ा पर्व आया, तो पत्नी ने इच्छा व्यक्त की। परंतु धनपत बहुत कंजूस था। सवारी होने के बावजूद उस समय घोड़े, हाथी, ऊंट, इस तरह की सवारियां हुआ करती थीं, परंतु उसने कोई सवारी नहीं ली और पत्नी के साथ पैदल ही चल दिया। भगवान का भजन भी वो कभी नहीं करता था। श्री कृष्ण के मन में एक बात आई कि मेरा भक्त मंगूमल तो मेरा बहुत परम भक्त है, विशेष भक्त है, परंतु ये पुत्र बड़ा नास्तिक और बड़ा खराब प्रवृत्ति का है, न कुछ दान पुण्य करता है और न ही भगवान का भजन करता है, न मेरा करता है। अच्छा देखें ये कैसा है।
उसकी परीक्षा लेने की भगवान श्री कृष्ण ने सोची, क्योंकि जूनागढ़ से थोड़ी दूरी पर ही द्वारका है। अब भगवान श्री कृष्ण ने उसकी परीक्षा लेने के लिए एक ब्राह्मण का वेश बनाया और ब्राह्मण का वेश बना करके वो धनपत के पास गए। कहने लगे, सेठ जी, महाराज जी, आपकी जय हो, मुझे, मैं गरीब ब्राह्मण हूँ, मुझे एक टका दान में दे दें। टका एक सोने का छोटा सिक्का होता था, बड़ा सिक्का असरफी कहलाती थी, छोटा सिक्का टका कहलाता था। लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व की ये बातें हैं। तो उस समय रुपया का चलन नहीं था। भारतवर्ष में टका, कौड़ी, इस तरह की ही मुद्राएं उस समय चला करती थीं। तो एक टका ब्राह्मण ने दान में मांगा और कहा कि आपकी जय हो सेठ जी, आप मुझे एक टका दान में दे दीजिए। परंतु धनपत तो बहुत कंजूस था, वो टका क्या कौड़ी भी दान में देने का नहीं था। जब आदमी, जो आदमी पैदल चल रहा है कंजूसी की वजह से, तो वो दान देने बैठा है। उसने कहा मेरे पास टका नहीं है, पैसे भांज के दे दूंगा, मेरे पास कुछ पैसे हैं, तो वहाँ जब मैं शिप्रा में स्नान करूँगा, स्नान करने के बाद कुछ दान करूँगा, जब तुम्हें तोड़ा करके, भांजना कहते हैं फुटकर करना पैसे को, जैसे आज हम दो हज़ार के नोट के कि भाई टूटे पैसे दे देना, तो उसने दुकानदार ने किसी ने सौ सौ रुपये दे दिए, पचास दे दिए, जो भी दे दिए। तो भांजने का तात्पर्य यही था, मेरे पास बड़ी मुद्राएं हैं, टका नहीं है, मैं वहाँ चल कर दे दूंगा। परंतु उस धनपत ने वहाँ पहुँचने के बाद भी कुछ नहीं दिया। लेकिन कृष्ण ने भी उनका पीछा नहीं छोड़ा, वो ब्राह्मण बन करके उसके पीछे लगे रहे। जब वो शिप्रा नदी में स्नान करके बाहर आया, तब पुनः ब्राह्मण ने भिक्षुक बन के कहा कि सेठ जी, अब तो एक टका दान दे दीजिए मेरा, जो आपने संकल्प किया था कि मैं वहाँ चल के दूंगा। बोले नहीं, मेरे पास नहीं है, यहाँ भांज नहीं पाया मैं, मैं तुम्हें घर चल के दान दूंगा, अब यहाँ मेरा पीछा छोड़ दो। और ऐसा कह के वो महाकाल के दर्शन करने चला गया और महाकाल के दर्शन करने के बाद लौटने लगा। कृष्ण भगवान भी उसकी पीछा करते रहे, उसकी परीक्षा लेते रहे और आखिर जब वो लौट करके अपने घर आ गया, यानी जूनागढ़ में आ गया, तो कृष्ण फिर पहुंच गए कि भाई मेरा आपने वहाँ कहा था कि अब नहीं है, घर चल के दूंगा, एक टका दे दीजिए। तो कंजूस सेठ को नहीं देना था। बोला अच्छा तो तुम कल आना, आज नहीं है।
श्री कृष्ण भी उसके पीछे लग गए। उसे सबक भी सिखाना था, परीक्षा क्या लेनी थी, उसे सबक सिखाना था। लेकिन कंजूस सेठ धनपत बड़ा ही चतुर था। अब उसने एक षड्यंत्र रचा कि भिक्षुक कल भी आएगा, मांगने भिखारी कल को भी आएगा एक टका। तो उसने एक टके के कारण एक षड्यंत्र रचा। षड्यंत्र ये रचा, वो अपनी पत्नी से बोला कि सुनो, कि हाँ बताओ, कि देखिए जब वो भिखारी एक टका मांगने आए तो तुम्हें जोर जोर से रोना चिल्लाना है कि मेरे पति मर गए, बड़े अच्छे थे, ये वो है, इस तरह का नाटक करना है, और मैं मरने का स्वांग रचा करके लेट जाऊंगा, मैं सांस थाम लूँगा, और भाई भाइयों से कह देना कि अर्थी में बांध के मुझे शमशान घाट ले जाएं, और वहाँ मुक्ति द्वारा से शमशान से मैं वापस लौट आऊँगा, तब तक ये भाग जाएगा। मृत्यु की खबर सुनकर डर जाएगा और भाग जाएगा। तो उसने ऐसा स्वांग रचा और मृत्यु का अभिनय करके लेट गया। पत्नी उसकी विलाप करने लगी। कुछ समय बाद ही परिजन और मोहल्ले वाले लोग आए कि भाई क्या हुआ कि ये ख़त्म हो गए, इन्हें सांस रुक गई, हार्ट अटैक हो गया। परंतु वो भिक्षुक कुछ समय तो वहीं रहा, यानी भगवान कृष्ण वहीं दाएं बाएं खड़े रहे, वहाँ से गए नहीं। जब मोहल्ले वाले और परिजन आ गए तो को एक आध घंटे बाद रो रोने पीटने के बाद अर्थी बांधी गई और अर्थी को मुक्ति द्वार यानी शमशान में ले जाया गया। श्री कृष्ण भी भीड़ के साथ साथ चलते रहे। अब अर्थी वहां रख दी गई, तब भी श्री कृष्ण नहीं गए। वो धनपति ये सोच रहा था कि ये शमशान में जाएगा ही नहीं, ये भाग जाएगा भिक्षुक, अब इतना बड़ा मैंने नाटक रचा है। अब सब लोग दर्शन कर रहे थे अंतिम, उसी समय श्री कृष्ण ने धीरे से कहा, अरे कि मेरा एक टका तो दे जाइए सेठ जी, ये सब धन यहीं रह जाएगा, तो मैं थोड़ी देर बाद ये आग में जला देंगे और ये सब धन यहीं रह जाएगा। तो जैसे ही धनपत ने देखा तो उस भिखारी में, भिक्षुक में कृष्ण की आभा दिखाई दी। उसका हृदय परिवर्तन होना शुरू हो गया। उसने सोचा कि भाई ये शायद भगवान कृष्ण ही है। ऐसा विचार मन में लाकर बोला, ठीक है हे देवता, आप भगवान कृष्ण हैं या भिक्षुक हैं, जो भी हैं, आज से मैं सारा खजाना तुम्हारे ऊपर ही लुटा दूंगा। और बड़ी जोर चिल्लाया कि मुझे खोलो खोलो, मैं जिंदा हूं, मैं जिंदा हूं, मैं जिंदा हूं।
परिजनों ने खोल दिया, सब में खुशी की लहर दो गई, दौड़ गई कि धनपत ज़िंदा हो गया मरने के बाद। धनपत ने भी कहानी किससे गढ़ दिए कि मैं यमराज के पास गया, मुझे फेंक दिया गया, ये हुआ वो हुआ, इस तरह की बहुत सी बातें बना करके और धनपत घर लौट आया। उधर भिक्षुक रूपी कृष्ण चले गए। धनपत ने अगले दिन ही सर्वप्रथम एक टका कृष्ण के मंदिर में चढ़ाया और उसके बाद कृष्ण के नाम पर वो भंडारा, भजन, कीर्तन, दान और जाने क्या क्या खर्च करना शुरू उसने कर दिया और उसका हृदय परिवर्तन हो गया और धनपत से वो अब नर नरों में श्रेष्ठ हो गया, नरसी कहलाने लगा। भगवान श्री कृष्ण ने स्वप्न दिया कि हे नरश्रेष्ठ, जाओ, आज से तुम नरसी बने, तुम्हारा हृदय परिवर्तन हो गया है, तुम्हारा हृदय जाग गया है, मैं तुम्हारी भक्ति को स्वीकार करता हूँ। और धनपत मंदिरों में जाकर के कीर्तन, भजन, खड़ताल बजा करके सब कुछ करने लगा, चूंकि उसका हृदय परिवर्तन हो चुका था। इसी को हम एक भजन के रूप में प्रस्तुत करते हैं। अब हम इसी छोटी सी कथा को 21वें एपिसोड में एक भजन के रूप में प्रस्तुत करते हैं। दक्षिण दिश गुजरात प्रांत में, दक्षिण दिश गुजरात प्रांत में, नगर जूनागढ़ प्यारा बसे तहाँ, मंगूमल सहकार बसे तहाँ, मंगूमल साहुकारा। और दक्षिण दिश गुजरात प्रांत में, दक्षिण दिश गुजरात प्रांत में, नगर जूनागढ़ प्यारा बसे तहाँ, मंगूमल साहुकारा बसे तहाँ, मंगूमल साहकारा। अर्थात भारत के दक्षिण में गुजरात प्रांत है, वहाँ जूनागढ़ नगर है, वहाँ पर मंगूमल साहूकार रहते थे। हुए चार सुत मंगूमल के जिनमें धनपत अत प्यारा, हुए चार सुत मंग, मंगूमल के जिनमें धनपत अत प्यारा, लेकिन वो कंजूस बहुत था, दान पुण्य नहीं गावारा, लेकिन वो कंजूस बहुत था, दान पुण्य नहीं गावारा। कुंभ के मेले जैसा पावन हो, कुंभ के मेरे जैसा पावन आया पर्व एक प्यारा बसे ता मंगूमल साहूकारा बसे तहाँ मंगूमल सहकारा। पैदल ही उज्जैन नगर को, पैदल पैदल ही उज्जैन नगर को महाकाल दर्शन ठानी। पैदल ही उज्जैन नगर को महाकाल दर्शन ठानी। पत्नी के संग पैदल चलते, पत्नी के संग पैदल चलते खर्च हो, खर्च करें हो जाए हानि। पत्नी के संग पैदल ही गए, खर्च करें हो जाए धानी। कृष्ण ने सोची ले परीक्षा, कृष्ण ने सोची ले परीक्षा, वेश विप्र का धारा बसे ता मंगूमल साहूकारा बसे तहाँ मंगूमल साहूकारा। भिक्षुक रूपी श्री कृष्ण ने दान एक टके का मांग लिया। <clears throat> भिक्षुक रूपी श्री कृष्ण ने दान एक टके का मांग लिया। बहुत तेरी की नी मिन्नत पर नहीं कंजूस ने दान दिया। बहुत तेरी की नी मिन्नत पर नहीं कंजूस ने दान दिया। घर चल करके दे दान हम, घर चल करके दे दान हम, कंजूस ने बचन उचारा बसे तहाँ मंगूमल साहूकारा बसे तहाँ मंगूमल साहूकारा। घर पर दान देने की कह दी, परंतु घर जाके क्या किया? और घर जाकर कंजूस सेठ ने, घर जाकर कंजूस सेठ ने बचने को एक स्वांग किया। एक रुपया एक टका न देना पड़ जाए। घर जाकर कंजूस सेठ ने बचने को एक स्वांग किया। पत्नी को सिखलाया रोत मरने का षड्यंत्र किया। पत्नी को सिखलाया उसने मरने का षड्यंत्र किया। अब तो भिक्षुक चला ही जाएगा, अब तो भिक्षुक चला ही जाएगा, और बच जाए धन मारा बसे ता मंगूमल साहूकारा बसे ता मंगूमल साहूकारा। अर्थी बाँध धनपत के परजन ले गए, अर्थी बाँध के धनपत परजन ले गए वो मुक्ति द्वारा। अर्थी बाँध के धनपत के परजन ले गए जहाँ मुक्ति द्वारा। आग लगाने से पहले ही श्री कृष्ण ये उच्चारा, आग लगाने से पहले ही श्री कृष्ण ये उच्चारा। दे जाओ सेठ जी यही सब रह जाएगा, दे जाओ मेरा एक टका, दे जाओ नहीं सब यही रह जाए। अरे संकल्पित दान हमारा बसे त मंगूमल साहूकारा बसे त मंगूमल सहकारा। अब धनपत डर गया कि भाई थोड़ी देर में आग लगा देंगे और ये गया नहीं। मैं सोच रहा था कि भाग जाएगा भिखारी। अब जैसे ही उन्होंने भिखारी की ओर देखा तो उसमें ब्राह्मण में कृष्ण की आभा दिखाई। धनपत समझ गया ये सब कुछ भगवान है, लीला उसकी है, ये भिखारी नहीं, ये भगवान कृष्ण। और ये सही कह रहे कि अगर मैं यहाँ जला दिया जाता तो सब नहीं रह जाता, मैं अब इन्हीं के नाम पर लौटाऊंगा। ऐसा उसका है परिवर्तन हो गया और वो चिल्लाया कि मैं जिंदा हूँ, तो उसे ले गए लोग। हृदय परिवर्तन हुआ धनपत का, हृदय परिवर्तन हुआ धनपत का, यदि सचमुच में मर जाता। हृदय परिवर्तन हुआ धनपत का, यदि सचमुच में मर जाता। पूरा का पूरा जोड़ा धन, पूरा का पूरा जोड़ा धन यहीं पर सारा रह जाता। पूरा का पूरा जोड़ा धन यहीं का सारा रह जाता। बोला मैं जिंदा हूँ छोड़ो, बोला मैं जिंदा हूँ छोड़ो, फिर लुटा दिया धन सारा बसे मंगूमल सहकार बसे मंगूमल साहुकारा। तु राधा कृष्ण चरित अति पावन, सुंदर सरसयति मन भावन। जगत पति कृष्ण चंद्र पद जय शरणम। जय जय हरिओम शिव, जय जय घनश्याम। बोलो कृष्ण भगवान की जय।